नवस्कार मित्तो मैं पंडित देवस पंड़ा जोती सचार आज पुना आपके सामने उपस्तितू मित्तो आज हम बात करने वाले हैं चौड़ा मुख्य रुद्धाक्स के बारे में यह लिए आप अपने जीवन में कभी चौड़ा मुख्य रुद्धाक्स धारन करेंगे तो आपको किन लागों की प्रापती होगी इसको थोड़ा हम समझ लेते हैं इससे पहले मित्तो मेरा एक प्रेम भरहाब से निवेदन अभी तक आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो क्लिपिया सब्सक्राइब करना ना बूले मैं कंटिने से वीडियो बना रह और समझते हैं चौदा मुख्य रुद्राक्ष के फायदे यह नम करने की विद्धि को है चौदा मुख्य रुद्राक्ष भगवान सीव को सबसे ज़्यादा प्री होता है वित्रु इसे हन्वान जी का सरूप भी माना गया है चोदा मुखी रुद्दाक्ष, चोदा विद्या, चोदा लोक और चोदा मनु का सक्षात रूप है हमारी जीवन में सभी परसानियों को दूर करने की सक्ती से प्राप्त रहती है या आत्मविश्वास को भी काफी बढ़ा देता है यदि आप चोदा मुखी रुद्दाक्ष धारं करेंगे तो और सनी देव की भी इसमें विशेश्क्रिपा देखी गई है यदि आपके कुनली में सनी देव दूसीत है या अच्छा प्रभावर नहीं दे रहे हैं तो आप चोदा मुखी रुद्दाक्ष धारं कर सकते हैं चोदा मुखी रुद्दाक्ष धारं करने के लाव चोदा मुखी रुद्दाक्ष धारं करने वाला व्यक्ति रुद्व लोग में वास करता है ऐसा माला जाता है जो लोग सनी दोश से पीडित हैं उन्हें चोदा मुखी रुद्दाक्स धारंग करना चाहिए मैंने पहले भी आपको भी पता है हर्मान जी से समंधित होने के करन चोदा मुखी जो लोग रुद्दाक्स धारन करते हैं उन्हें बज़ेंग बलीव कि उन कीपा डिस्ति प्राप्त रहती है चोदा मुखी रुद्दाक्स धारन करने वाले जातक को जादू तोना का और ब्लेक मेजिक कब है नहीं रहता सबसे बड़ी विशेष्ता चोदा मुखी रुद्दाक्स की यह है कि ये आप चोदा मुखी रुद्दाक्स धारन करते हैं तो कभी भी आपको जेल नहीं जाना पड़ेगा ऐसा माना गया है चोड़ा मुखी रुद्दाक्स से साथ भगवान शिव भीश चोड़ा मुखी रुद्दाक्स को धारण करते हैं इसलिए इसका अत्यन्थित महत्र है जी उनमें चौदा मुखिर उद्धाक्ष पक्षागात की चिकिस्टा के लिए अत्यन्त हीतकर माना गया है। अब जब भी चौदा मुखिर उद्धाक धारण करें ओम नमा शिवाय कर जब करते विए इसे धारण करें और निरंतर इसकी एकमाला ज़रू जब करें। ऐसा करने से आप तेखेंगे कि आपको जिवन में अनेकर नेक लाख लाख की प्राप्ति होगी मितो। इसके साथ मैं यहीं आप से वीजा लेता हूँ जय मातदी। नमस्कार मितो।